नमस्कार दोस्तों, आपको मेरा यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है जिसका नाम है Buy Sell Signal Software. तो अगर आप शेयर मार्केट में काम करते हैं और लॉस से परेशान हैं या फिर आप जितना एक्सपेक्ट कर रहे हो उतना रिटर्न आपको नहीं मिल रहा है, तो थोड़ा सा टाइम निकाल के मेरा वीडियो को देख लीजिए, शायद आपके लिए कुछ बेनिफिट हो सकता है। आज को मैं ऑप्शन के ऊपर बेस करके एक लाइव वीडियो बना रहा हूं, तो अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, काफ़ी सारा नॉलेज आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। जैसे हम लोग को सबको पता है मार्केट में हर रोज़ काफ़ी सारा कॉल बनता है, जिसमें से कुछ कॉल ही अचीव होता है, मैक्सिमम कॉल अचीव नहीं हो पाता है। तो कॉल आइडेंटिफिकेशन इस मार्केट के लिए काफ़ी चैलेंजिंग मैटर होता है, जो कौन सा कॉल में हम लोग को ट्रेड करना चाहिए एंड कौन सा कॉल में ट्रेड नहीं करना चाहिए। और इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगा जो एंट्री कैसे लेना है एज वेल एज एग्जिट कैसे करना है, क्योंकि हम लोग एंट्री तो काफ़ी अच्छा से ले लेते हैं बट सही जगह पे मार्केट से नहीं निकल पाते, तो ये भी हम लोग का एक काफ़ी नेगेटिव पॉइंट होता है जो हम लोग एग्जिट नहीं कर पाते। तो इस वीडियो में मैं एग्जिट करने का जो कंसेप्ट है उसको भी एक्सप्लेन करूंगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो वीडियो शुरू करने का पहले एक बार बता देना चाहता हूँ, अगर आप इस मार्केट में न्यू हैं, अकाउंट ओपन करना चाहते हैं या हम लोग के थ्रू ज्वाइन होना चाहते हैं, जैसे हम लोग एल I blue के साथ काम करते हैं, काफ़ी अच्छा ब्रोकर कंपनी है, काफ़ी सारा फैसिलिटीज़ भी दे रहा है। और स्पेशली अगर आप ऑप्शन ट्रेडर है तो ऑप्शन ट्रेडिंग के लिए एल I blue का प्लेटफॉर्म काफ़ी अच्छा है। तो अगर एल I blue regarding अगर आपको मोर डिटेल्स जानना है तो मेरा वीडियो का नीचे डिस्क्रिप्शन दिया गया है, वहाँ पर अकाउंट ओपनिंग का फॉर्म का एक लिंक दिया हुआ है, जस्ट लिंक को ओपन कीजिए, फॉर्म को सबमिट कर दीजिए, आपका पास एल I blue का तरफ से फ़ोन चला जाएगा। आपका मन में जो भी डाउट या क्वेरीज रहेगा Alice Blue regarding account opening related आप डायरेक्टली कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है जो एल I blue आपको ज़्यादा बेनिफिट दे रहा है आपका एग्जिस्टिंग ब्रोकर से, तभी जाके ज्वाइन होइए। तो चलिए अभी हम लोग का सॉफ्टवेयर का ऊपर थोड़ा सा फोकस करते हैं, सॉफ्टवेयर क्या होता है और कैसे हम लोग को गाइडेंस करता है। बेसिकली सॉफ्टवेयर का काम होता है ये हम लोग को सिग्नल देता है। अब इस सिग्नल कैसे देता है, जैसे मेरा सामने अभी 38,800 का बैंक Nifty का पुट का एक चार्ट लगाया हुआ है, तो इसमें आप कॉल पुट किसी में भी काम कर सकते हैं। जैसे ये जो ग्रीन कलर का एरो आपको दिखाई दे रहा है ये हम लोग का सिग्नल है। तो जब भी कोई सिग्नल बनेगा आपका स्क्रीन का ऊपर ऑटोमेटिकली एक पॉपअप आ जाएगा साउंड के साथ, आपको ढूंढने का जरूरत नहीं है। राइट साइड में देखिए यहाँ पर वैल्यू लिख के आ रहा है 502.7, इसका आसपास ही बाय का कॉल बना था मॉर्निंग को। ऊपर में डेट एंड टाइमिंग भी आपको दिखाई देगा, 11 तारीख नौ बजकर पच्चीस मिनट पे बाय का कॉल बना है। अब यहाँ पर क्वेश्चन है जो क्या ये बाय का कॉल सही था, इसमें ट्रेड करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था। तो यहाँ पर हम लोग तीन कंडीशन को बेसिकली मैच करते हैं। बाइंग का टाइम नीचे का एक पट्टे आपको दिखाई देगा जिसका कलर टोटली ग्रीन है, तो बाइंग का टाइम इस पट्टे का कलर को ग्रीन होना चाहिए, ये आपका फर्स्ट कंडीशन है। सेकंड कंडीशन, बाय का कॉल का पहले एक स्टार बनेगा, तो देखिए उसका पहला वाला कैंडल में आपको एक छोटा सा ग्रीन कलर का स्टार दिख रहा है, तो ये आपका सेकंड कंडीशन है। Third and most important condition, नीचे का ये लाइन इंडिकेटर है।
नीचे में आपको एक लाइन इंडिकेटर दिखाई देगा जो ग्रीन होकर ऊपर जा रहा है, इसका कलर एक बार ग्रीन हो रहा है, रेड हो रहा है, तो कलर उतना फैक्टर नहीं है। ऑब्वियसली ग्रीन मतलब यहाँ पर बायर्स बढ़ रहा है, रेड मतलब सेलर्स बढ़ रहा है, बट मेन जो कंसेप्ट है ये मिडिल का वाइट लाइन का ऊपर है या नीचे है। अगर ये वाइट लाइन का ऊपर मूवमेंट कर रहा है मतलब आप स्ट्रांगली बाइंग जोन में जा रहे हैं। तो ये तीन चीज़ को हम लोग को देखना पड़ रहा है। सोचिए 502 रुपया में आपको बाय करने के लिए बताया गया है, आप चेक कर लिए स्टार है या नहीं, नीचे का रिबन का कलर क्या है और ये लाइन वाइट लाइन का ऊपर मूवमेंट कर रहा है कि नहीं। अगर ये तीन कंडीशन मैच हुआ है इसका मतलब है ये कॉल आपके लिए एक स्ट्रॉन्ग कॉल बन सकता है। बट ट्रेड करेंगे कब? क्या 502 रुपया में ही आपको एंट्री ले लेना है या फिर थोड़ा सा वेट करना है? एंट्री लेने का सबसे बेस्ट तरीका होता है जो सिग्नल का पहले हमेशा एक ब्लू कलर का कैंडल दिखाई देगा। देखिए आपको एक यहाँ पर एक छोटा सा ब्लू कलर का कैंडल दिख रहा है, इस कैंडल का जो हाई वैल्यू है उसका ऊपर आपका ऑर्डर लगाना चाहिए। तो देखिए बाय का कॉल तो बन गया था यहाँ पर, बट ब्लू कैंडल का हाई को तोड़ा है आपका इस कैंडल पे, ये जो लंबा सा कैंडल दिखाई दे रहा है इस कैंडल पे। तो इतना दूर तक मार्केट में ऐसा कोई सिक्योरिटी नहीं था जो ये मार्केट ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा। जैसे ब्लू कैंडल का हाई को तोड़ा, ब्लू कैंडल का अगर हाई वैल्यू का हम लोग देखेंगे तो इसका हाई था 549.7, मतलब 550 का आसपास बाय करना चाहिए था। तो सोचिए 550 में आप इस कैंडल पे बाय कर रहे हैं दस बजकर दस मिनट पे। तो इसका पहले अगर आप मार्केट को थोड़ा सा देखेंगे, देखिए काफ़ी हद तक मार्केट नीचे आ गया था और उसके बाद धीरे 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 ऊपर लेके गया और इस कैंडल पे ये ब्लू कैंडल का हाई को तोड़ा है। तो 550 रुपया में आप सोचिए यहाँ पर बाय किए। अब बाय करने के बाद आपको क्या ध्यान में रखना है, जो एग्जिट कहाँ पर करेंगे। ऊपर में आपको एक ग्रीन कलर का डॉटेड लाइन दिखाई दे रहा है, ये आपका रेजिस्टेंस लाइन है। तो ये एक अंदाजा है जो कितना ऊपर जा सकता है। तो 550 रुपया में अगर मैं यहाँ पर बाय कर रहा हूँ, ये जो ग्रीन डॉटेड लाइन है उसका वैल्यू देखिए राइट साइड में लिखा है 673, मतलब आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो 100 पॉइंट ये आपको मूवमेंट इजीली दे देगा। तो ये 100 पॉइंट मिलने का एक उम्मीद लेके आप यहाँ पर एंट्री ले रहे हैं। और उसका साथ साथ आपको नीचे का लाइन इंडिकेटर को भी ध्यान में रखना है। देखिए नीचे का लाइन इंडिकेटर उस टाइम ऑलरेडी रेड हो गया है, तो रेड होने का मतलब ऐसा नहीं जो आपको यहीं पर निकल जाना है और एंट्री नहीं ले पाएंगे, नॉट लाइक दैट, क्योंकि ये लाइन जब तक ये व्हाइट को तोड़ के नीचे नहीं आता है तब तक आपका हाथ में स्कोप है। तो देखिए विद इन थ्री कैंडल आपको यहाँ पर आपका हंड्रेड पॉइंट को कवर कर चुका था विद इन थ्री कैंडल। उसके बाद देखिए धीरे धीरे लाइन इंडिकेटर नीचे का तरफ आना शुरू कर दिया है। जब तक ये व्हाइट का नीचे नहीं आता है तब तक आप वेट कर ही सकते हैं। जैसे इस कैंडल पे मुझे दिखाई दे रहा है जो ये लाइन व्हाइट लाइन को तोड़ के नीचे आ गया।
इसका मतलब है इसका बाद आप आप यहाँ पर और वेट नहीं कर सकते। अगर आप 550 में एंट्री लिए हैं और इस टाइम अगर आप नहीं भी निकाले तो 620 का वैल्यू में ये जैसे जीरो को तोड़ रहा है तो आपको अपना पोजीशन छोड़ देना है। तो entry and exit both is very very important. तो यहाँ पर जो आपको मैं प्रॉफिट दिखा, ये आपका एकदम प्रैक्टिकल प्रॉफिट है जो आपको मिलने वाला है। अल्टीमेट देखिए धीरे धीरे लाइन नीचे आ गया, इसका मतलब है ट्रेंड सेलिंग में आ गया। नीचे का रिबन भी देखिए रेड हो चुका है, बट आपको वेट करना है जब तक सिग्नल नहीं बनेगा। जैसे यहाँ पर आके आपको सिग्नल दिखाई दे रहा है इस कैंडल पे 515 रुपया का आसपास यहाँ पे सेल का कॉल दिया था। अब यहाँ पर भी सेम कंडीशन को आपको रिपीट करना है। नीचे का रिबन ऑलरेडी रेड है, स्टार है, लाइन इंडिकेटर व्हाइट का नीचे है, मतलब सब कुछ सही है। अब देखिए यहाँ पर भी थोड़ा देर बाद जैसे ग्रीन होना शुरू किया, बट देखिए मार्केट गिर रहा है और ये लाइन ग्रीन होके ऊपर जा रहा है। तो आप तब तक वेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए इस कैंडल पे ये लाइन वाइट को तोड़ा है, इसका पहले यहाँ पर ये जो दोनों लाइन का क्रॉसओवर है यहाँ पर भी नोटिस रख सकते हैं, क्योंकि नीचे का रिबन यहाँ पर भी ग्रीन हो गया था, तो इसका पहले भी आप पोजीशन छोड़ सकते हैं, बट यहाँ पर भी आपको छोटा मोटा एक प्रॉफिट ऑलरेडी सॉफ्टवेयर ने दे चुका है। अल्टीमेट अभी जो कॉल बना है ये बाइंग का कॉल है। अभी बाय का कॉल में आगे बढ़ेंगे, देखिए अभी भी इस कॉल में स्टार नहीं बना है, तो स्टार बना थोड़ा सा लेट में। अब इस टाइप का सिचुएशन में आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक स्टार नहीं बनेगा तब तक आपका कॉल कंफर्म नहीं है। जैसे यहाँ पर कॉल में स्टार बना है यहाँ पर, तो इस टाइप का कॉल में एंट्री नहीं लेना ही बेटर है, जिसमें कोशिश कीजिएगा जिसका सिग्नल का पहले ऑलरेडी स्टार बना है, जैसे ये सेल का कॉल का पहले ऑलरेडी स्टार बना है, ये बाय का कॉल का पहले ऑलरेडी स्टार बना था, तो उस टाइप का कॉल ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इन कॉल आने का काफ़ी लेट में अगर स्टार बनता है तो थोड़ा सा अलर्ट रहना है, ऐसा नहीं जी कॉल अभी उठेगा नहीं, इसमें भी चांसेस है, बट थोड़ा सा स्ट्रेंथ कम जाता है। तो इस हिसाब से आप चार्ट एनालिसिस करेंगे। देखिए अभी ऊपर में आपका रियल टाइम वैल्यू अपडेट होते हुए दिखाई देगा, तो ये बाइंग का ट्रेंड अभी चल रहा है। तो काफ़ी सिंपल टेक्निक है, सिग्नल बनेगा तो नोटिफिकेशन आएगा, आपको 2 से 3 पैरामीटर को मैच करना है। ट्रेडिंग का मतलब ही होता है अपॉर्चुनिटी, अगर अपॉर्चुनिटी है तो ट्रेड करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। तो होपफुली वीडियो समझ में आया है, काफ़ी सिंपल लॉजिक है। अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। फर्स्ट टाइम चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और इस मार्केट रिलेटेड अगर आपको मेरा और भी बहुत सारा वीडियो देखना है या मुझसे कांटेक्ट करना है तो वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, चैनल का लिंक दिया है, मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी दिया हुआ है। तो thank you, thank you so much, good bye.